Kratos, एक mortal जिसने Ares को मार दिया, बन जाता है निया God of War So gaming stories के पिछले episode में हमने देखा था God of War 1 की story और इस episode में हम देखेंगे God of War 2 की story So hello guys and welcome back to the fever grasp.com And let's begin Kratos, God of War बनने के बाद भी अपने Spartan Army के साथ अरलग-अलग city पे कभज़ा करता रहता है अपने past का बदला लेने के लिए और इस वज़ा से बाकी Gods उसको पसंद नहीं करते हैं लेकिन Kratos भी उनको पसंद नहीं करता है क्योंकि वहीं है जिनके वज़ा से इसके Nightmares अभी भी आते है फिर एक और सिटी जिसका नाम Rhodes है Spartan Army के सामने हारने वाली रहती है उस सिटी को पूरे तरीके से खतम करने के लिए Kratos नीचे जाता है तब ही Athena उसे रोक लेती है और कहती है कि जैसे जैसे तुम इन शहरों को खतम करते जा रहे हो बाकी Gods तुम्हारे अगेंस्ट होते जा रहे है और अगर ऐसे ही जलता रहा तो इस बार मैं तुम्हें बजा नहीं पाऊंगी Kratos अपने गुस्से के सामने नहीं मानता है और रोट्स चला जाता है वहाँ बहुचते ही वो अपने आर्मी का साथ देता है दुसरों को मार के और तब ही एक जाइंट इगल उसकी सारी पावर्स छीन लेती है और Kratos को लगता ही ये Athena का काम है और वही एगल रोट्स के एक जाइंट क्लोसस को जिन्दा कर देती है फिर आगे Kratos उससे लड़ता है लेकिन उसे मार नहीं पाता है कुछ दिर बाद फिर उससे लड़ता है और इस बार भी हार जाता है और जब तीसरी बार Kratos उसकी मदद करने के लिए कहता है लेकिन Kratos उसको मना कर देता है तब Zeus उसको देता है Blade of Olympus इसी Blade से Zeus ने Titans को डिफीट किया था लेकिन Kratos इस Blade को तभी निकाल सकता है जब वो अपनी सारी Godly Power इस Blade में डाल दे और Kratos ऐसा कर देता है और इस Blade से Closus को मार देता है और फिर तब ये पता चलता है कि ये सब तो Zeus की चाल थी क्योंकि वो Eagle जिसने शुरू में Kratos की Power ले ली थी और इस Closus को जिन्दा कर दिया था वो Zeus ही रहता है Zeus God of Olympus है और वो ऐसा Kratos को सबक सिखाने के लिए करता है क्योंकि Kratos ने अथीना की बात नहीं मानी थी फिर Zeus Kratos से कहता है कि आज चे तुम मुझे सर्फ करोगे लेकिन Kratos मना कर देता है क्योंकि उसने ऐसा कुछ पहले भी किया था और उसके पास वो बहुत पच्टाया था Zeus मार देता है Kratos को अपने ही ब्लेट से और Kratos की पूरी स्पार्टन आर्मी को भी खतम कर देता है और एक बार फिर Kratos चला जाता है अंडर वर्ड में लेकिन इस बार दी मदर आफ अर्थ दी टाइटन गाया उसे बचा लेती है और फिर वो Kratos को मोटिवेट करती है कि एक ट्रू वारियर कभी हारता नहीं तुम्हें यहां से बाहर निकलना होगा और फिर वो उसे बताती है दी सिस्टर आफ फेट्स के बारे में और गाया कहती है कि इनी के मदद से तुम जी उसको मार सकते हो उस टाइम में वापस जाके जब वो तुम्हें मार रहा था काया उसके जखमों को हील कर देती है Kratos एक बार फिर वहां से बच निकलता है और वहां से निकलने के बाद वो जी उसकी पीछे ओलिम्पस निकल जाता है फिर रास्ते में एक टाइटन प्रोमीथियस को जी उसकी श्राप से मुक्त करने के बाद Kratos को पावर आफ टाइटन मिल जाता है वहां से निकलने के बाद Kratos चला जाता है आइलेंड आफ क्रियेशन पे जो घर है सिस्टर आफ एट्स का और उनी की मदद से Kratos उस टाइम पे वापस चला जाएगा जब Zeus ने उसको बेट्रेट किया था फिर वहां पे गाया Kratos को बताती है कि टाइटन का गौड था क्रोनस और Zeus इसी क्रोनस का बेटा था क्रोनस को एक भविश्वाड़ी का डर था कि उसी का बेटा उसको मार कर उसकी जखा ले लेगा और इसी वज़ा से वो अपने सारे बेटों को अपने बेट में कैद कर लेता है और ऐसा ही करने के लिए वो Zeus के पास आता है लेकिन फिर रिया जो क्रोनस की वाइफ रहती है और गाया की बेटी रहती है बजा लेती है अपने बेटे जीूस को उसे एक एगल के साथ भेच के और फिर जीूस के जगहा उसी के साइस के एक पत्थर को रख देती है करोनोस आता है और उसे उठा लेता है اور फिर उस पत्थर को जीूस समझ के खा जाता है फिर जियूस बड़ा हो जाता है और उसे इस उमर तक पालने वाली रहती है और कोई नहीं बलकी गाया फिर रास्ते में क्रेटोस थीजियस को मालता है उसे एक नई पावर क्रोनोस रेज मिलती है फिर जर्नी में आगे वो एटलेस से मिलता है और फिर एटलेस क्रेटोस से बताता है कि तुम्हें इस बार भी पूरी स्टोरी नहीं बताई गई है फिर आगे क्रेटर्स को एटलस से पता चलता है कि ज्यूस अपने बाप के साथी साथ पुरे टाइटन्स के साथ वार छेड़ देता है अपने बाप को सजा देने के लिए जिसमें ज्यूस क्रोनस को और टाइटन्स को हरा देता है अपने ब्लेड ओफ ओलिम्पस से क्रेटस की स्टों को भी मार देता है। इसी वजह से गाया ज्यूस से बदला चाती है। और यही वजह है कि वह क्रेटस की मदद कर रही है। फिर अब क्रेटस ऑल्मुस्ट सिस्टर्स के पास पहुण की जाता है। तभी उसको पता चलता है कि Zeus क्रेटोस को मारने के बाद पूरे स्पार्टन को भी मार डालता है और फिर फाइनली क्रेटोस बहुत जाता है सिस्टर्स के पास लेकिन सिस्टर्स उसकी मदद करने से मना कर देती है और एक तो चाहती है कि क्रेटोस एरिस से भी न जीते लेकिन क्रेटोस उसे ऐसा करने नहीं देता है और उसे मार देता है और फिर ऐसे ही वो तीनों सिस्टर्स को मार देता है और उसके बाद उसका फेट उसके हाथ में रहता है और फिर गाया उसे बताती है कि वहां रखके शीशे से वो टाइम ट्रेवल कर सकता है और फिर फाइनली क्रेटर्स उस टाइम पे वापस ज़रा जाता है जब जियूस उसको मार रहा था और इस बार क्रेटर्स की सारी पावर से उसके पास रहती है फिर Kratos और Zeus में बैटल होता है जिसमें Kratos जितने वाला ही रहता है कि तब ही वहाँ पे अथीना आ जाती है और अपनी लाइफ सेक्रिफाइस कर देती है और कहती है Zeus का अंध यानि ओलिम्पस का अंध है जिसमें Kratos कहता है कि Zeus नहीं अपनी मौत बुलाई है तिरा थीना बताती है कि Zeus ने ऐसा इसली किया क्योंकि तुम Zeus के बेटे हो और Zeus को डर था कि तुम भी उसके साथ ऐसा ही करोगे जैसा कि Zeus ने अपने बाप Kronos के साथ किया था उसे मारके उसकी जखना ले ली थी इसलिए Zeus ने इतना सब कुछ किया तुम्हें मारने के लिए उसके बाद Kratos उस टाइम में वापस चला जाता है जब Zeus और टाइटन्स के बीच में वार चल लई थी और उस वार में Zeus ने टाइटन्स को हरा दिया था और वहाँ पे जाके Kratos गाया और उसके साथियों को बचा लेता है और उन्हें अपने टाइम में ले आता है Zeus को हराने के लिए और फिर फाइनल सीन में जब Zeus माउंट ओलिम्पस से नीचे देखता है तब Kratos वहाँ पे पहुच चुका रहता है So I hope आपको ये God of War 2 की स्टोरी पसंद आई होगी अगर आई है तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें इसे अपने गेमिंग वड़ी के साथ और नीचे कमेट करके बताएं इस गेम में आपका फेवरेट सीन कौन सा है सपोर्ट करें फिवर ग्राप्स को सब्सक्राइब करके म 칠ी कुशन को ब chain क hell तospace कर तावरेट प्रुछे अमे करें सब्सक्क्राइब करें सेब्सक्राइब स्ब्सक्राइब कि त Ugh झाल झाल